पिछले वीडियो में हमने लिप सिंक देखा, तो जो हमने पिछले वीडियो में रोबोट की कॉस्ट्यूम बनाई थी, मैंने इस कॉस्ट्यूम में एक कॉस्ट्यूम और ऐड कर दी। तो लास्ट टाइम हमारे पास एक ये कॉस्ट्यूम थी, फिर हमने एक लिप्स बंद की कॉस्ट्यूम ये बनाई थी, और मैंने अभी एक थर्ड थोड़ा सा मुंह खुला ओ या ऊ साउंड के लिए ये एक और ऐड कर दी। तो अब जो है ये थोड़ा सा और बेटर लग रहा है।
रोबोट, ये कहाँ आ गए हम?
I don't know, Kiran.
तो पता करो।
Okay, let me find out.
तो इस तरीके से जितने ज़्यादा एक्सप्रेशंस आपके पास होंगे लिप्स के, उतना ज़्यादा आप रियलिस्टिक इफ़ेक्ट जो है वो डाल सकते हैं स्प्राइट्स की बात करने का और लिप सिंकिंग का। तो अब इसके आगे इसमें थोड़ा सा एनिमेशन को और ज़्यादा मज़ेदार बनाने के लिए कुछ इफ़ेक्ट्स डालते हैं। तो एक चीज़ जो हम और कर सकते हैं वो है कि हम बैकड्रॉप्स बदल सकते हैं। तो अभी हमारे रोबोट ने कहा कि अच्छा हम कहाँ आ गए पता नहीं, so let me find out. So let's say कि इसके बाद हमारी कहानी है कि जो रोबोट है वो किसी और दुनिया में चला जाता है। तो किसी और दुनिया में ले जाने के लिए हम क्या कर सकते हैं कि बैकड्रॉप में जाके कोई और बैकड्रॉप सिलेक्ट करते हैं। तो हमारी स्पेस की स्टोरी है तो हम स्पेस में जाके देखते हैं। तो मान लिया जाए हम ये स्पेस सिटी वन जो है ये बैकड्रॉप लेते हैं। तो हम चाहते हैं कि जब हमारा रोबोट ने ये कहा कि okay let me find out, तो उसके बाद वो अलग दुनिया में चला जाए और किरण वहाँ ना हो, क्योंकि वो पता कर रहा है कि आ, हम कहाँ आ गए हैं। तो हम चाहते हैं कि जब ये कहानी शुरू हो तब तो जो हमारी ओरिजिनल बैकड्रॉप थी, तो अगर हम ये बैकड्रॉप में जा रहे हैं तो हमारी बैकड्रॉप्स में ये जो स्पेस की एक बैकड्रॉप है ओरिजिनल वाली, और ये हम अभी नई लाए हैं स्पेस सिटी वन। तो हम कोड में बैकड्रॉप को भी हम कोड कर सकते हैं। तो इसके कोड में हम कह रहे हैं कि जब ये एनिमेशन शुरू होगी, so when the green flag is clicked, looks में जाके कि स्विच बैकड्रॉप टू स्पेस, यानी कि ओरिजिनल जब कहानी शुरू हो तो बैकड्रॉप ये हो। और फिर जब रोबोट ये डायलॉग बोल दे okay let me find out, तो उसके बाद वो बैकड्रॉप बदल जाए। तो इसके लिए हम आ, वही इवेंट्स में जाके सबसे पहले तो एक नया मैसेज ब्रॉडकास्ट करते हैं। तो हम मैसेज ब्रॉडकास्ट कर रहे हैं एक न्यू मैसेज रोबोट टू। तो हमने कहा कि जब रोबोट बोल चुका होगा okay let me find out, तो रोबोट टू मैसेज ब्रॉडकास्ट होगा। और फिर हम ये बैकड्रॉप पे जा रहे हैं और बैकड्रॉप पे हम कह रहे हैं कि when I receive robot two, तो देन हम लुक्स में कह रहे हैं कि स्विच बैकड्रॉप टू स्पेस सिटी वन। तो अगर अब हम ये अपनी एनिमेशन प्ले करेंगे
रोबोट, ये कहाँ आ गए हम?
I don't know Kiran.
तो पता करो।
Okay, let me find out.
तो ये तो इंस्टेंटली हो गया है, तो इसमें अब हम थोड़े और इफेक्ट्स डाल सकते हैं। तो सबसे पहले तो हम ये चाहते हैं कि जब रोबोट ये ब्रॉडकास्ट करे रोबोट टू, तो किरण जो है वो दिखनी बंद हो जाए। तो हम किरण में जाके हम कह रहे हैं इवेंट्स में जाके कि when I receive robot two, और लुक्स में जाके हम इसको हाइड कर देते हैं, हाइड। और कहानी जब हमारी शुरू होगी तो हमने यहाँ कहा ही था कि when green flag is clicked show, तो किरण वापस अपनी इन्हीं एक्स वाई कोऑर्डिनेट्स में आ जाएगी। तो अब ये तो गायब हो गई, पर हम बैकड्रॉप में जाकर यहाँ थोड़ा और जो है ड्रामेटिक इफेक्ट डाल सकते हैं कि हमारी जब शुरू हुई थी तो ये बैकड्रॉप है, और हम कह रहे हैं कि बैकड्रॉप बदलने से पहले हम इस बैकड्रॉप में इफ़ेक्ट्स डाल सकते हैं। तो जैसे कि अगर हम यहाँ पर लुक्स में जाके देख रहे हैं चेंज कलर, तो चेंज कलर का ड्रॉप डाउन में अगर आप जाओ तो इसमें और भी बहुत सारे इफ़ेक्ट्स हैं। तो जैसे हम एक ये इफ़ेक्ट है वर्ल, तो वर्ल का इफ़ेक्ट क्या है कि अगर मैं इसे क्लिक करता हूँ तो वर्ल मतलब ये थोड़ा घूम जाता है। अगर इसको नंबर में बहुत बढ़ा देता हूँ, जैसे मान लिया जाए टू थाउजेंड कर देता हूँ, तो ये इस किस्म का इफ़ेक्ट है। तो जैसे कि जादू में होता है ना कि जब वो कहता है कि लेट मी फाइंड आउट, तो वो यहाँ से गायब हो जाएगा, कहीं और जाएगा, तो हम वो इफ़ेक्ट क्रिएट कर रहे हैं। तो हम कह रहे हैं कि when I receive robot two, सबसे पहले तो ये वर्ल इफ़ेक्ट करना, और उसके बाद क्या करना कि यहाँ पर आ, हम इसको बाद में हम इसको क्लियर करना चाहते हैं कि फिर ये जब नेक्स्ट बैकड्रॉप आने से पहले इफ़ेक्ट क्लियर हो जाए, पर हम चाहते हैं कि ये जो वर्ल इफ़ेक्ट है ये थोड़ी सेकेंड यहाँ पर रहे। तो हम वापस कंट्रोल में जाके हम कहते हैं wait for one second, then clear graphics effect and then put space city one. तो अब जब ये अगर हम अब ये क्लिक करते हैं
रोबोट, ये कहाँ आ गए हम?
I don't know Kiran.
तो पता करो।
Okay, let me find out.
तो इस किस्म का इफ़ेक्ट है। और हम ये भी चाहते हैं कि जब ये वर्ल इफ़ेक्ट आ रहा हो तब जो रोबोट है वो भी ना दिखे। तो हम रोबोट में जाके हम ये कह सकते हैं इसको कि ब्रॉडकास्ट रोबोट टू, और ब्रॉडकास्ट रोबोट टू के बाद हम कहें कि वेट हाइड कर देते हैं इसको। तो वापस लुक्स में जाके हम कह देते हैं ब्रॉडकास्ट एंड then hide. अब हम बैकड्रॉप पर आ गए हैं और हम अब चाहते हैं कि जब ये बैकड्रॉप बदले तो हम चाहते हैं कि यहाँ पे जो रोबोट ये हाइड हो गया था ये इस बैकड्रॉप में धीरे नीचे ऊपर से ऐसे नीचे आए, जैसे कि ये दूसरी दुनिया बदली और फिर रोबोट वहाँ आया। तो ये इफ़ेक्ट डालने के लिए हम क्या कर सकते हैं कि जब ये स्विच हो गई है बैकड्रॉप तो हम यहाँ से भी एक मैसेज ब्रॉडकास्ट करते हैं। तो हम इवेंट्स में जाके एक न्यू ब्रॉड न्यू मैसेज ब्रॉडकास्ट करते हैं और न्यू मैसेज का मान लिया जाए हम कह देते हैं बैकग्राउंड वन।
तो अब हम रोबोट में जाके कह रहे हैं कि when I receive background one, तो अब हम ये कह रहे हैं कि हमने वहाँ यहाँ पे रोबोट को हाइड किया है, तो पहले तो हमें रोबोट को शो करना पड़ेगा। तो हम कह रहे हैं कि शो का ये हम प्रोग्रामिंग ब्लॉक सबसे पहले लगा देते हैं और फिर हम चाहते हैं कि ये रोबोट ऐसे ऊपर से नीचे आए, तो हम इसकी पोजीशन बदल रहे हैं। मान लो हम ये कह रहे हैं कि ये ऑलमोस्ट ऐसे थोड़ा छुपा हुआ सा था, तो ये यहाँ से उतरना शुरू होगा। तो अब हमारे को ये एक्स एंड वाई अपने आप इसके सीधे कोऑर्डिनेट्स आ गए हैं नाइन्टी वन एटी सेवन। तो अब हम मोशन में जाके, ये हमने एक और वीडियो में पहले देखा था, तो हम ये कह रहे हैं कि go to X and Y, और उसके बाद हम कह रहे हैं कि मान लिया जाए कि रोबोट यहाँ आ जाता है, तो फिर हम ये नई पोजीशन पे कह रहे हैं कि glide to this new position, maybe थोड़ा धीरे धीरे ग्लाइड करो, sorry not random position, glide to this new position जो है फिफ्टी एट एक्स और वाई माइनस फोर्टी थ्री, और दो सेकेंड में यहाँ ग्लाइड कर कर आओ। तो अब हमारी कहानी ये बनी।
रोबोट, ये कहाँ आ गए हम?
I don't know Karen.
तो पता करो।
Okay, let me find out.
तो अगले वीडियो में इसमें और Special Effects डाल के इस एनिमेशन को और ज़्यादा इम्प्रूव करते हैं।